हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Final Accounts का एक इंट्रोडक्शन डिस्कस करने वाले हैं और ये Final Accounts जो है वो कंपनीज के अलावा बाकी जो बिजनेस एंटिटीज़ हैं उनके लिए है। तो चलिए हम देखते हैं कि हमने यहाँ क्या लिखा है। A concern keeps its accounting records usually to find out its financial performance during an accounting period and the financial position at the end of the period. Thus, when the preparation of trial balance is complete, it goes for the preparation of final accounts, also known as financial statements. तो क्या कहना चाहते हैं हम कि एक कंसर्न यानी कि कोई भी बिजनेस एंटिटी जो है वो अपनी ACCOUNTING रिकॉर्ड्स जो है वो क्यों बनाता है? वो बनाता है usually to find out its financial performance. तो ऑब्जेक्टिव्स क्या है कि एक कोई भी बिजनेस एंटिटी जो है वो ACCOUNTING रिकॉर्ड्स बनाता है usually to find out financial performance. तो पहली ऑब्जेक्टिव है फाइनेंशियल परफॉर्मेंस फाइंड आउट करनी होती है कब की, ड्यूरिंग एन ACCOUNTING पीरियड। तो हमें जो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस पता करनी होती है वो एक ACCOUNTING पीरियड की होती है। और क्या, and the financial position, financial position at the end of the period. कब की, at the end of the period की। तो मान लीजिए कि कलर चेंज करता हूं, मान लीजिए कि ये एक फाइनेंशियल ईयर है, अभी की करंट फाइनेंशियल ईयर है 1/4/2016 से लेके 31 मार्च 2017, ये अभी करंट जो फाइनेंशियल ईयर चल रही है वो है। तो मान लीजिए कि एक बिजनेस एंटिटी है जिसकी ये अभी करंट ACCOUNTING पीरियड है और उसने Final Accounts बनाने हैं। किस लिए बनाने हैं? उसे इस पीरियड की, इस टोटल पीरियड की जो है वो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस पता करनी है। उसे जानना है कि हमने इस पीरियड में कैसा परफॉर्म किया। अब फाइनेंशियल परफॉर्मेंस से हम क्या समझते हैं? फाइनेंशियल परफॉर्मेंस से हमारा जनरली मतलब होता है कि कंपनी ने इस पीरियड में क्या प्रॉफिट कमाया या लॉस अर्न किए। और हमें क्या जानना है कि ये जो 31 तारीख है, 31 मार्च 2017, जो एंड डेट है हमारी ACCOUNTING पीरियड की, इस दिन को हमारी फाइनेंशियल पोजीशन क्या थी, फाइनेंशियल पोजीशन वो हमने यहाँ लिखी है। तो फा-, फाइनेंशियल पोजीशन जो होती है वो हम at the end of the period, जैसे यहाँ मैंने आइडेंटिफाई कर रखी है, at the end of the period को हम फाइनेंशियल पोजीशन देखते हैं। तो चलिए हम थोड़ा सा फाइनेंशियल पोजीशन का भी डिस्कस कर लेते हैं। फाइनेंशियल पोजीशन मतलब अगर आप अदर वर्ड्स में पूछें तो आपकी बिजनेस की आज की वैल्यू क्या है, मतलब इस डेट में आपकी बिजनेस की क्या वैल्यू है। तो इस वैल्यू को पता करने के लिए या किसी भी चीज़ की क्या वैल्यू है उसे पता करने के लिए आपको क्या देखना पड़ेगा कि उस बिजनेस की जो एसेट्स हैं उनकी क्या वैल्यू है। एसेट्स मतलब होती है बिजनेस की संपत्ति, और इससे आपको क्या घटाना पड़ेगा, उसकी लाइबिलिटीज़ घटानी पड़ेंगी। तो अब ये लाइबिलिटीज़ कौन सी लाइबिलिटीज़ हैं? ये लाइबिलिटीज़ हैं एक्सटर्नल लाइबिलिटीज़। एक्सटर्नल लाइबिलिटीज़ का मतलब ओनर को छोड़कर अदर पार्टीज़ की तरफ बिजनेस की जो लाइबिलिटीज़ हैं उन लाइबिलिटीज़ को एक्सटर्नल लाइबिलिटीज़ कहेंगे। क्योंकि अगर आप ओनर की लाइबिलिटीज़ भी ले लें जैसे कि कैपिटल और प्रॉफिट, तो आपका एसेट्स और लाइबिलिटीज़ तो हमेशा इक्वल हो जाएगा और फाइनेंशियल पोजीशन जो है आपका वो ज़ीरो हो जाएगा। तो आपकी जो संपत्ति है बिजनेस की उसको और आपकी जो एक्सटर्नल लाइबिलिटीज़ है उसको कंपेयर करें या एसेट्स से आप एक्सटर्नल लाइबिलिटीज़ को अगर घटाएं तो आपको आपकी फाइनेंशियल पोजीशन पता चलेगी, जिसे हम नेटवर्थ भी कहते हैं। नेटवर्थ मतलब आपकी बिजनेस की आज की डेट में, इस डेट में जो वैल्यू है वो भी पता चल जाती है हमें। तो ये दोनों जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप जो बिजनेस कर रहे हैं उस बिजनेस को करने का मोटिव ही है प्रॉफिट कमाना और अपनी संपत्ति में वृद्धि लाना। तो आप अगर अपनी प्रॉफिट या लॉस ही कैलकुलेट ना कर पाएँ तो आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी बिजनेस अच्छी परफॉर्म कर रही है कि ख़राब परफॉर्म कर रही है, इसे कंटिन्यू करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, कैसे आप अपने बिजनेस को ठीक कर सकते हैं। और फाइनेंशियल पोजीशन जो है वो भी जानना बहुत ज़रूरी होता है कि आपने कितना ग्रो किया आपकी पिछली साल, मतलब इस डेट में, यहाँ पर भी एक ईयर एंडिंग क्लोजिंग रहा होगा आपका इस पॉइंट में, जो कि 31 मार्च 2016 को रहा होगा। तो इस पॉइंट में आपने अपनी नेटवर्थ जो है वो कैलकुलेट की थी, और आगे चल के एक साल बाद आप फिर जब इस साल को अपनी नेटवर्थ कैलकुलेट कर रहे हैं तो दोनों को कंपेयर करके आपको ये पता चलेगा कि आपने बिजनेस में कितनी बढ़त हासिल की है। तो इन इंफॉर्मेशन की ज़रूरत किसको होती है? हम Final Accounts बनाते हैं, एक्चुअली ये एक पीरियोडिक एक्टिविटी है कुछ इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करने के लिए। ये इंफॉर्मेशन किसे देनी है? ये इंफॉर्मेशन हमें देनी है बिजनेस के ओनर्स को, क्योंकि ओनर्स तो भाई हमेशा ये जानना चाहेंगे ही कि हम जो बिज़नेस कर रहे हैं उससे हमें लाभ हो रहा है कि लॉस हो रहा है, या हमारी बिज़नेस की वैल्यू आज कितनी है। तो ओनर्स को ये इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है। साथ ही किसको चाहिए होती है? क्रेडिटर्स या लेंडर्स। तो क्रेडिटर्स और लेंडर्स कौन होते हैं? क्रेडिटर्स या लेंडर्स वो पार्टीज होते हैं जिन्होंने आपके बिजनेस में पैसे इन्वेस्ट करके रखा है। तो ये हमेशा ही जानना चाहेंगे कि जिस कंसर्न में मेरे पैसे लगे हुए हैं, क्या वो कंसर्न प्रॉफिट में जा रही है कि लॉस में जा रही है। अगर इन्हें पता चल जाए कि ये बिजनेस कंसर्न जो है वो लॉस में जा रही है, तो वो इमीडिएटली ट्राई करेंगे कि अपना पैसा उस बिजनेस से जल्दी से जल्दी निकाल लें, वरना हो सकता है कि हमारे पैसे डूब जाएंगे। तो इसलिए क्रेडिटर्स और लेंडर्स को भी ये इन्फॉर्मेशन, ये फाइनेंशियल परफॉर्मेंस और फाइनेंशियल पोजीशन जो होती है वो जाननी ज़रूरी होती है। और साथ में आपकी हो गई एक और पार्टी है जो कि आपके प्रॉफिट से उसको बहुत ज़्यादा लगाव होता है, वो है हमारी गवर्नमेंट। तो गवर्नमेंट को भी प्रॉफिट की फिगर जानने में बड़ी रुचि रहती है, क्योंकि गवर्नमेंट को प्रॉफिट के ऊपर टैक्स लेना होता है, जिसे हम इनकम टैक्स कहते हैं, और सेल्स वगैरह की फिगर पे गवर्नमेंट सेल्स टैक्स और अदर टैक्सेस लेती हैं। तो गवर्नमेंट भी जनरली Final Accounts जो होती हैं हमारी financial statements, उनसे कंफर्म करती है कि हमारी प्रॉफिट की फिगर कितनी थी और हमने जो टैक्स पे किया है वो सही है कि नहीं है। साथ में हमारी एम्प्लॉयज़ भी जो होते हैं, जो हमारे कंपनी में, कंपनी नहीं कहूँगा मैं, बिज़नेस कहूँगा, क्योंकि हम कंपनी यहाँ डिस्कस नहीं कर रहे हैं, तो एम्प्लॉयज़ जो हमारे बिज़नेस में होते हैं वो भी ये जानना चाहते हैं कि जिस ऑर्गेनाइजेशन में या जिस संस्था में हम लोग काम करते हैं उसकी प्रॉफिट कितनी है या उसकी लॉस कितनी है या उसकी नेटवर्थ कितनी है, क्योंकि एम्प्लॉयज़ का जो फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट है, उनकी जो, उनका जो भविष्य है वो इसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़ा हुआ होता है, तो वो भी अपनी ऑर्गेनाइजेशन की परफॉर्मेंस जानने को उत्सुक होते हैं। तो ये लोग जो हैं ये सारे users of accounting information, accounting जो है वो हमें Final Accounts के द्वारा कुछ इंफॉर्मेशन देती है in the nature of the financial performance and financial position, और ये इंफॉर्मेशन जो है ये, ये लोग जो है वो कंज्यूम करते हैं, ये इंफॉर्मेशन को ये लोग आ, इस इंफॉर्मेशन का ये लोग फ़ायदा उठाते हैं कुछ डिसीशंस बनाने के लिए। तो एक्चुअली Final Accounts जो हम ईयर एंड एक्टिविटी करते हैं ये कुछ इन्फॉर्मेशन या कुछ डेटा एक्सट्रैक्ट करने के लिए relating to the financial performance and the financial position of the company on the end date. ठीक है, ये इंट्रोडक्शन हो गया। अब चलिए हम देखते हैं कि हमारी Final Accounts या financial statements जो हैं उनकी कंपोनेंट्स क्या हैं। तो हम क्या डिस्कस करेंगे इस यहाँ कंपोनेंट्स। तो पहली कंपोनेंट जो है वो है मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट। पर ये मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट जो है वो सिर्फ उन्हीं कंसर्न्स के लिए एप्लीकेबल होगी जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस करते हैं। मैन्युफैक्चरिंग यानी कि प्रोडक्शन। आप अगर किसी चीज़ का, आ, किसी प्रोडक्ट को प्रोड्यूस कर रहे हैं तो ही आपको ये अकाउंट बनानी ज-, आ, पड़ती है, वरना general most of the cases में ये इस अकाउंट की ज़रूरत हमें नहीं पड़ती है। और ये तीन जो है ये हमें कंपलसरीली चाहिए हैं। पहला जो है वो है ट्रेडिंग अकाउंट। ट्रेडिंग अकाउंट में हम अपने सारे ग्रॉस जो मेन ट्रेडिंग एक्टिविटी है उसके रिलेटेड जो सारे इंफॉर्मेशन है वो रिकॉर्ड करते हैं। तो this account is related to the information related with the main trade activity, जो आपकी परचेज और सेल है।
यानी कि परचेज, सेल एसेट्रा। और ये हमें क्या देती है? ये हमें देती है ग्रॉस प्रॉफिट। तो ट्रेडिंग अकाउंट जो है ये इसमें हमारे जो मेन ट्रेड एक्टिविटी के जो आइटम्स हैं, यानी कि परचेज, सेल वगैरह, ये हम डिटेल्स में बाद में डिस्कस करेंगे आपके साथ, वो आएंगी। और इस अकाउंट से हमें अपनी ग्रॉस प्रॉफिट या लॉस भी हो सकता है, ग्रॉस प्रॉफिट और लॉस की फिगर जो है वो पता चलती है। Profit and loss account, profit and loss account क्या है? ग्रॉस प्रॉफिट या ग्रॉस लॉस को कैलकुलेट करने के बाद उसे हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में कैरी फॉरवर्ड करेंगे और उसके साथ प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में और जो एंसिलियरी रेवेन्यूज एंड एक्सपेंडिचर्स जो आती हैं, ग्रॉस प्रॉफिट और लॉस को कंसिडर करेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में कैरी फॉरवर्ड करेंगे इस अकाउंट से लेके इस अकाउंट तक, और उसके साथ कंसिडर करेंगे अदर इनकम्स एंड साथ में इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस। ठीक है, तो और भी जो बहुत सारे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है, जैसे कि सैलरीज, वेजेस, रेंट, आपकी, अ, कैरेजेस हो गई, एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस वगैरह वगैरह, बहुत लंबी लिस्ट है। तो उन सबको हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में कंसिडर करते हैं। और कुछ अदर इनकम्स होती हैं, जैसे आपने कोई बिल्डिंग रेंट पे दे के रखी है तो उससे आपको रेंट मिल रही है, कोई आपने इन्वेस्टमेंट करके रखी है तो उससे आपको इंटरेस्ट मिल रही है, तो वो सारी आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में कंसिडर करेंगे। ये सारी चीज़ें हम डिटेल्स में फ्यूचर वीडियोस में कवर करेंगे। यहाँ पर मैं जस्ट आपको एक बेसिक ओवरव्यू दे रहा हूँ। तो ये सब चीज़ें कंसिडर करने के बाद आपको यहाँ से जो फिगर, जो आपको रिजल्ट मिलेगी उसे हम नेट प्रॉफिट या नेट लॉस कहते हैं। जैसी सिचुएशन होगी, अगर प्रॉफिट की सिचुएशन होगी तो वो नेट प्रॉफिट होगी, अगर लॉस की सिचुएशन होगी तो वो नेट लॉस कहलाएगी। अब इस नेट प्रॉफिट और नेट लॉस की फिगर को हम कैरी फॉरवर्ड करके ले जाएंगे। यहाँ से जो फिगर हमें मिली हम यहाँ लेके आए, यहाँ से जो फिगर हमें मिली वो हम कैरी फॉरवर्ड करके ले जाएंगे हमारे नेक्स्ट आइटम में, जिसे हम कहते हैं बैलेंस शीट। आप सभी ने इस आइटम को सुना होगा। बैलेंस शीट एक अकाउंट नहीं है बल्कि एक स्टेटमेंट है। आप ध्यान से देखिए, ट्रेडिंग के केस में, मैन्युफैक्चरिंग के केस में हमने अकाउंट शब्द का इस्तेमाल किया है, पर बैलेंस शीट कोई अकाउंट नहीं बल्कि एक स्टेटमेंट होती है। मैं लिख देता हूं यहाँ पर, ये एक स्टेटमेंट है। जैसे कि Trial Balance हमारी एक स्टेटमेंट थी, वो कोई अकाउंट नहीं थी, तो बैलेंस शीट भी एक स्टेटमेंट है। इस स्टेटमेंट में हम अपने सारे एसेट्स एक साइड में लिखते हैं और लाइबिलिटीज़ दूसरी साइड में लिखते हैं, और एसेट्स और लाइबिलिटीज़ का जो टोटल है वो दोनों इक्वल होता है, बराबर होता है। और बैलेंस शीट से हमें एसेट्स और लाइबिलिटीज़ को पुट करने के बाद अपनी जो फाइनेंशियल पोजीशन, जो हम इससे पहले डिस्कस कर रहे थे, फाइनेंशियल पोजीशन जो है वो कंपनी की पता चलती है एज ऑन द, अ, वो ईयर एंडिंग डेट या accounting पीरियड क्लोज डेट। तो ये जो स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट है as on Accounting period end date. Accounting period के एंड डेट के जो वैल्यूज होती है उसके बेसिस पे ये बैलेंस शीट बनाई जाती है। तो ट्रेडिंग प्रॉफिट और मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट जो है, profit and loss, trading account और मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट कंबाइनली आपको फाइनेंशियल परफॉर्मेंस यानी कि प्रॉफिट या लॉस की फिगर देते हैं और बैलेंस शीट से आपको फाइनेंशियल पोजीशन पता चलती है जो कि आपकी नेटवर्थ भी बताती है। तो ये तो हो गए कंपोनेंट्स ऑफ Final Accounts. और हाँ, इस केस में मैं मेंशन कर दूं कि एक एडिशनल कंपोनेंट है जो आप बना सकते हैं, ये मैं ई पॉइंट के नाम से यहाँ लिख देता हूँ, जिसे कहते हैं कैश फ्लो स्टेटमेंट। हालांकि ये मैंडेटरी नहीं है, पर आप चाहें तो बना सकते हैं। कैश फ्लो स्टेटमेंट हम अभी डिस्कस नहीं करेंगे, ये मैं जस्ट आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए कह रहा हूँ। कंपनीज के केस में कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाना कंपलसरी है, पर छोटे-छोटे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस या ट्रेडिंग कंसर्न्स के लिए ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो बना सकते हैं। ये आपके बिजनेस की लिक्विडिटी, आपका बिजनेस कितना कैश रिच है, लिक्विडिटी पोजीशन को बताता है। तो ये थोड़ा एडवांस लेवल का है, ये मैं अभी डिस्कस नहीं करूंगा। चलिए देखते हैं इसके बाद क्या है। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे principles beneath the preparation of final accounts. तो Final Accounts जो हम बनाते हैं, कुछ प्रिंसिपल्स को हमें फॉलो करना पड़ता है, तो वो क्या है चलिए हम देख लेते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको बोरिंग लग सकता है लेकिन इसे जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि विदाउट दिस नॉलेज आप अच्छे तरीके से Final Accounts नहीं बना पाएंगे। आपका जो प्रॉब्लम है वो सल-, आप सॉल्व करते समय आप गलती कर सकते हैं। तो सबसे पहली जो पॉइंट है वो है capital and revenue items need to be identified and separated. तो हमने अपने, अ, इंट्रोडक्टरी कमेंट्स में देखा था कि Final Accounts बनाने से पहले हमें किस चीज़ की ज़रूरत है, Trial Balance की। क्योंकि Trial Balance आप अगर बना लें, कंपलसरी नहीं है, पर अगर आप Trial Balance बना लें तो Trial Balance में आपको इकट्ठे एक जगह पर हर लेजर अकाउंट की बैलेंस मिल जाएगी जो आपको Final Accounts में यूज़ करनी होती है। तो अगर आपके पास Trial Balance है तो आपके पास रेडीमेड अकाउंट बैलेंसेज है। अब Trial Balance में आपकी दो साइड्स होती हैं, एक डेबिट साइड और एक क्रेडिट साइड। और डेबिट साइड में कुछ आइटम्स होते हैं, क्रेडिट साइड में कुछ आइटम्स होते हैं, और फाइनली आपने देखा है कि दोनों साइड की जो टोटल है वो सेम होती है। अगर यहाँ का टोटल एक्स एक्स है तो यहाँ का टोटल भी एक्स एक्स होता है। ये आपने देखा है, आप सभी को पता है। अब ये जो आइटम्स Trial Balance में रिकॉर्ड की हुई रहती हैं, इसमें से कुछ आइटम्स होती हैं कैपिटल नेचर और कुछ रेवेन्यू नेचर। अब आपको आइडेंटिफाई करना है कि कौन से आइटम्स कैपिटल नेचर के हैं और कौन से आइटम्स रेवेन्यू नेचर के हैं। अब इस आइडेंटिफिकेशन कर, को करने के लिए आपको वो जो हमने बहुत दिन पहले डिस्कस की थी accounts की क्लासिफिकेशन, जिसमें accounts थ्री टाइप्स की होती थी, हो सकता है कि आपको याद हो, एक थी रियल अकाउंट, एक थी पर्सनल अकाउंट और एक थी नॉमिनल अकाउंट। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये सारी चीज़ें याद होंगी, अगर नहीं है तो आप मेरी दूसरी वीडियोस को जाके देख सकते हैं, पुरानी वीडियोस को, उसमें आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो रियल अकाउंट जो थी it related to assets and liabilities. तो एसेट्स और लाइबिलिटीज से रिलेटेड जितनी भी accounts थी वो इस कैटेगरी में आती थी। पर्सनल accounts में आती थी वो सारी accounts जो किसी पर्सन को रिप्रेजेंट करती थी, जैसे कि डेटर्स, क्रेडिटर्स वगैरह। तो ये रिप्रेजेंटेड सम पर्सन। और नॉमिनल accounts में आपको याद होगा कि यहाँ पर सारे इनकम्स, गेन्स, एक्सपेंसेस और लॉसेस, ये चारों नॉमिनल हेड में आते थे। तो कैपिटल आइटम और रेवेन्यू आइटम सेग्रीगेट करने के लिए आपको ये रूल याद रखना होगा कि जितने भी जितने भी आपके रियल और पर्सनल accounts हैं ना, जितने भी रियल और पर्सनल accounts हैं, ये सारे कैपिटल आइटम्स हैं। मतलब Trial Balance में आपको ये जो आइटम्स दिखाई दे रहे हैं, इसमें रियल और पर्सनल जो भी होंगे, कोई भी एसेट का आइटम, कोई भी लाइबिलिटी का आइटम जो भी आपका यहाँ पर होगा, वो सारे आपके कैपिटल आइटम्स हैं। और आपके जितने भी ये जो नॉमिनल जो भी होंगे, जितने सारे नॉमिनल जो हैं, ये सारे रेवेन्यू आइटम्स हैं। अब कैपिटल के जो आइटम्स होते हैं, ये आइडेंटिफाई और सेपरेट करना क्यों ज़रूरी होता है? क्योंकि आपके जो कैपिटल वाले आइटम्स होते हैं ना, ये बैलेंस शीट में लिखे जाते हैं, ये आइटम्स जाते हैं स्ट्रेट बैलेंस शीट में। और रेवेन्यू वाले जो आइटम्स होते हैं, ये रेवेन्यू वाले, ये आपके या तो ट्रेडिंग या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जाते हैं। तो आपको समझ में आ रहा है क्यों हमें अलग करना ज़रूरी है। कैपिटल आइटम्स को हमें बैलेंस शीट में प्लॉट करना है, रेवेन्यू आइटम्स जो हैं उन्हें हमें ट्रेडिंग या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में प्लॉट करना है। तो अगर आप पहले से आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे कि कैपिटल आइटम्स कौन से हैं और रेवेन्यू आइटम्स कौन से हैं, तो आपको Final Accounts बनाने में दिक्कत होगी। इसलिए मैंने आपको ये रूल बता दिया कि रियल और पर्सनल accounts जो है वो सारे कैपिटल आइटम्स, और जो नॉमिनल हैं, नॉमिनल accounts हैं वो सारे आपके रेवेन्यू आइटम्स। चलिए आगे बढ़ के पॉइंट नंबर टू डिस्कस करते हैं। Periodicity, matching and accrual concept of accounting is to be applied. तो हमने यहाँ लिखा है कि पीरियोडिसिटी CONCEPT, मैचिंग CONCEPT और एक्रूअल CONCEPT हमें यूज़ करना है Final Accounts बनाते वक्त। तो पीरियोडिसिटी CONCEPT क्यों यूज़ करना है पीरी और एक्रूअल CONCEPT चलिए हमने यहाँ लिख के रखा है। Periodicity and accrual, revenues and expenses related to the particular period are only considered. तो पीरियडिसिटी किस लिए हो गया कि हमने जिस पीरियड की Final Accounts बनानी है, हमने जिस पीरियड की Final Accounts बनानी है उसी पीरियड की सारी रेवेन्यूज और उस पीरियड की सारी एक्सपेंसेस जो हैं हमें कंसिडर करनी है। इस पीरियड से बाहर की कोई भी रेवेन्यूज़ या कोई भी एक्सपेंसेस हमें नहीं कंसिडर करनी, सिर्फ इस पीरियड के अंदर जो ही आती हैं रेवेन्यूज़ और एक्सपेंसेस अपने Final accounts में बस वही कंसिडर करनी है। और एक्रूअल क्या कहता है? एक्रूअल बेसिस भी इसी बात को फॉलो करता है कि हमें इस पीरियड में जो रेवेन्यूज़ और एक्सपेंसेस इनकर हुई हैं वही हमें करनी है। और कभी ऐसा हो सकता है कि इस पीरियड में हमने कोई एक्सपेंडिचर की है पर वो इस पीरियड से रिलेट ना कर रही हो। मान लीजिए कि ये पीरियड है एक चार दो हज़ार सोलह से इकतीस तीन सत्रह, और मैं कलर चेंज करता हूँ यहाँ पे, और मान लीजिए इस पॉइंट पे यह एक जनवरी 2017, इस पॉइंट पे हमने कोई इंश्योरेंस पे किया है जो कि हमें कवर देगी एक जनवरी 2017 से लेकर 31 दिसंबर 2017 तक हमें इंश्योरेंस का कवर मिलने वाला है। तो यहाँ पर हमने मान लीजिए बारह सौ रुपये इंश्योरेंस के लिए दिए, तो इस ये जो एक्सपेंस हमने बारह सौ रुपये खर्च किए हैं ये हुआ तो इस पीरियड में है, पर इसका बेनिफिट जो है हमें पूरा इस पीरियड में एक्सपायर नहीं हो रहा है। बेनिफिट तीन महीने हम इस पीरियड में एंजॉय कर रहे हैं और बाकी जो नौ महीने हैं उसके वो हम अगले accounting पीरियड में एक्सपायर कर रहे हैं, सॉरी अगले accounting पीरियड में उसका बेनिफिट एंजॉय कर रहे हैं। तो हम सिर्फ तीन महीने का कॉस्ट या एक्सपेंस जो है वो इस Final accounts में कंसिडर करेंगे, जो कि तीन महीने का कॉस्ट आपका बारह महीने की कॉस्ट अगर बारह सौ है तो तीन महीने की कॉस्ट होगी रुपीज़ थ्री हंड्रेड, तो रुपीज़ थ्री हंड्रेड हमारा करंट ईयर का एक्सपेंडिचर होगा और बाकी जो रुपीज़ नाइन हंड्रेड है जो हम ऑलरेडी फर्स्ट जनवरी को पे कर चुके हैं पर इसे हम कैरी फॉरवर्ड करेंगे। कैरी फॉरवर्ड करके हम अगले accounting पीरियड में ले जाएंगे और उसे वहाँ की एक्सपेंडिचर ट्रीट करेंगे अगले accounting पीरियड की, ना कि इस accounting पीरियड की। ये हमें एक्रूअल CONCEPT जो है ये इसी चीज़ को डिस्कस करता है। तो यहाँ लिखा हुआ है कि एनी अनएक्सपायर्ड कॉस्ट या बेनिफिट या liabilities are to be carried forward to the next period. आशा करता हूँ ये पॉइंट आपको समझ में आया होगा। इसके बाद जो पॉइंट है matching, we need to match the revenues against the costs incurred in the process of earning such revenues. अब इसका मतलब क्या है? देखिए, हमारी जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट या Final accounts में हम ट्रेडिंग और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हैं वो एक तराजू की तरह होती है। मैं एक तराजू बनाने की कोशिश करता हूँ यहाँ पे। अब इसमें एक साइड में हम अपने सारे रेवेन्यूज़ या जिसे हम इनकम्स भी कहते हैं उसको डालते हैं और एक साइड पे सारे एक्सपेंसेस।
एक्सपेंसेस को डालते हैं। तो ये रेवेन्यूज और ये एक्सपेंसेस को हम प्रॉफिट एंड लॉस, ये तराजू हमारा प्रॉफिट और लॉस अकाउंट है, तो इसमें डालते वक्त हमें ये चीज़ ध्यान में रखना है कि हम जिन रेवेन्यूज़ को यहाँ पे डाल रहे हैं हम उसके अगेंस्ट में यहाँ पर वही खर्चे डालेंगे जो हमें इन रेवेन्यूज़ को अर्न करने में खर्च हुए हैं। मतलब हमें अपने रेवेन्यूज़ के साथ अपने कॉस्ट्स को मैच करना है। तो मान लीजिए इस रेवेन्यू में आपकी एक पॉइंट थी, एक, एक, एक आइटम थी सेल्स, तो इस सेल्स को करने में आपके जो खर्चे हुए हैं आप उन्हीं खर्चों को यहाँ पे डालेंगे, किसी और खर्चे को आप यहाँ पे कंसिडर नहीं करेंगे। आपने जब पीएल अकाउंट या Final Accounts आप जब बनाते हैं, उसमें जब पीएल अकाउंट आप बनाते हैं तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप रेवेन्यूज़ और एक्सपेंसेस प्रॉपरली मैच करके ही कंसिडर कर रहे हैं। मैच करने का मतलब ये है कि आप वो एक्सपेंसेस ही कंसिडर कर रहे हैं जिन्होंने आपको इन रेवेन्यूज़ को अर्न करने में हेल्प किया है। आप कोई बाहर की या फालतू एक्सपेंसेस अपने बिजनेस के पीएल अकाउंट में आपको कंसिडर नहीं करनी है। आपके घर के पर्सनल खर्चे जो है, ओनर के पर्सनल एक्सपेंसेस आपको पीएल अकाउंट में कंसिडर नहीं करनी है क्योंकि वो बिजनेस के एक्सपेंसेस नहीं है। और आपको इस साल में जो आपने रेवेन्यूज अर्न किए हैं आपको उससे रिलेटेड खर्चे ही पीएल अकाउंट में कंसिडर करने हैं। तो we need to match the revenues against the costs incurred in the process of earning such revenues. तो इन रेवेन्यूज को अर्न करने में जो हमने एक्सपेंडिचर या कॉस्ट इनकर की है उन्हीं एक्सपेंसेस या कॉस्ट्स को कंसिडर करना है। अब थर्ड पॉइंट, थर्ड प्रिंसिपल क्या है? Provisions are to be made against contingencies or losses which may not arise in the same accounting period but which definitely arise from the current year's transactions. अब कहने का मतलब है कि प्रोविजंस, आपको पता है ये वर्ड क्या है, प्रोविजंस मतलब हम एक सेफ्टी के लिए एक प्रोविजन क्रिएट करके रखते हैं अगेंस्ट कॉन्टिजेंसीज और लॉसेस। आपको पता है मैंने अपनी पिछली वीडियोस में डिस्कस किया था, एक CONCEPT होती है accounts में जिसे कहते हैं कंजर्वेटिज्म, या कुछ लोग इसे CONCEPT ऑफ प्रूडेंस भी कहते हैं। इसमें क्या है, ये CONCEPT कहता है कि हमें अपने लॉसेस को अगर थोड़ी सी भी भनक लग जाए कि हमें कोई लॉस होने वाली है तो उसके लिए हमें एक, आ, प्रोविजन बुक कर लेनी चाहिए लॉस के लिए। पर जब इनकम्स का केस होता है, इनकम्स, इनकम्स जब तक पूरी पूरी सर्टेन नहीं हो जाती, अगर सर्टेन है तो ही बुक करेंगे, लेकिन इनकम की आशा है सिर्फ, अभी हमें सिर्फ एक अंदाज़ा लगा है कि हमें एक इनकम होने वाली है, हाँ प्रोबेबिलिटी अभी हंड्रेड परसेंट नहीं है तो हम उसे बुक नहीं करेंगे। लेकिन अगर इनकम सर्टेन है, हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं कि हमें ये इनकम रियलाइज़ होगी तो ही हम ये इनकम बुक करेंगे। पर लॉसेस के केस में अगर आपको थोड़ी सी भी भनक लग रही है कि आपको एक लॉस होने का चांस है तो उसके अगेंस्ट में आपको एक प्रॉपर प्रोविजनिंग बुक करनी पड़ती है। तो यहाँ पे लिखा है कि अगर इस साल में कोई ऐसी घटना घटी है जिसके कारण आपको फ्यूचर में कोई लॉस हो सकता है, जिसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल हो सकता है, मान लीजिए किसी कंज्यूमर ने या किसी कस्टमर ने आपके अगेंस्ट में एक कोर्ट केस किया है, पर कोर्ट केस का फैसला अभी तक आया नहीं है। हो सकता है आपने कोई डैमेज्ड प्रोडक्ट इस कस्टमर को बेचा हो जिसके कारण उसका कुछ नुकसान हो गया और कस्टमर ने आपके अगेंस्ट में कुछ कंपेंसेशन क्लेम किया है जो कि कोर्ट में अभी केस चल रहा है। ये कंपेंसेशन जो कंज्यूमर ने इस साल क्लेम किया है, जो सेल्स हुई थी कस्टमर को, वो इस करंट पीरियड में हुई थी। अब ऐसा हो सकता है कि कोर्ट में केस पेंडिंग है पर आपको ऐसा लग रहा है कि कस्टमर जो है वो केस जीत जाएगा, पर हो सकता है कि वो केस जो है वो अगले ACCOUNTING पीरियड में जाके उसका फैसला आए और आपको वो कस्टमर को, मान लीजिए वो उसने पचास हज़ार की कंपेंसेशन जो है वो क्लेम की थी, तो आपको उस कस्टमर को पचास हज़ार रुपये जो है वो अगले ACCOUNTING पीरियड में जाके देना पड़े। पर अगर आपको ऐसा लगता है कि इस कंपेंसेशन को पे करने के चांसेस 50% से ज़्यादा हैं, तो आपको इसके अगेंस्ट में एक प्रॉपर प्रोविजनिंग या लॉस के लिए एक प्रोविजन बुक कर लेना चाहिए, क्योंकि ये जो कंपेंसेशन है जो फ्यूचर में आपको देनी पड़ सकती है कस्टमर को, वो आपकी करंट ईयर की सेल्स यानी कि करंट ईयर की ट्रांजैक्शन के कारण ये कंपेंसेशन अराइज हो सकती है फ्यूचर में, तो आपको इसकी लॉस प्रोविजनिंग इसी साल में करनी पड़ेगी। तो दोस्तों इस वीडियो में अभी तक के लिए इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको ये सारी बातें समझ में आई होंगी। अब हम अपने अगले videos में ट्रेडिंग, प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट accounts की डिटेल्स में डिस्कशन करेंगे। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।